कि है आप सब आप सब आप सब अच्छे होगे तो आज सिक्स्टीन और है मेरे बेटे का बर्दे वैसे तो है 21 को लेकिन एक साथ मतलब दो जगर सेलिब्रेट करना पॉसिबल नहीं है तो बर्थटे वाले दिन मैं सेलिब्रेट करूगी अपनी फामली के साथ आज मैं दे रही अपनी ग्रूप यानि जो मेरे मेरा जो फ्रेंग सर्कल है भाभी लोग का उन लोग को पार्टी तो बस मैं अभी आप देख सकते हो किछन बहुत जादा फैला हुआ है मैं आपको दिखाती हूँ किछन यह देखा बहुत जारा वैला यहां पर पाभाजी की तयारी कर दी कि मैंने क्या-क्या आज के लिए क्या-क्या तयारी करी है बाकी नाश्टे का समान सारा रेडमेट लेके आई थी वो भी जो कुछ भी होगा आप लोग के साथ शेयर करूंगे तो चलिए बने रहेएगा मेरे साथ ब्लोग पर ब्लोग को एंड तक दिखेगा और इंजॉय कर आफ दिखाती हूं यहां पर मैंने त्याश कट कर के रख लिया है और इसके बाद से यहां नूरस के लिए और अभी मश्रूम वगरा कातना है तो बस चलिए फिर बने रहे हमारे साथ व्लाग में तो यहां पर भाबी वगरा सब लोग आ गई थी और नाश्ता वगरा वैसारे चीजे लगा रहे थी नाश्ता मेंने क्या-क्या था वो वीडियो में नहीं बना पाई क्य तो मैंने लैंच में बनाया थी चॉमिन मैंने चीजे घर पी बनाई थी तो यहां पर मैंने चॉमिन बनाई थी बहुत सारे वेजिटेबिस डाल के और थे खाने में था फ्राइड राइस वगरा सबको इतना ज्यादा पसंद आया ना होता है आप कोई चीज मन से बनाओ सब को अच्छा लगे तो बहुत अच्छा लगता है और चिली पनीर और मंचूरियन क्योंकि ग्रेवी सेम होती है तो मैंने यह दो चीजे डाल दी थी और यहां पर रखरियों में पाव और भाजी तो यह था हमारा लांच नूडल्स चिली पनीर मंचूरियन फ्राइड लोग को आधि नई बडल्स चाहिता है तो अभी पार्टी हो गई है खतम और बहुत जारा थकान हो गई है तो आप ब्लाग में यहीं एंट कर रही हूं चले फिर मिलते हैं नए ब्लाग में इस ब्लाग है आपको बहुत सारा प्याद दीजेगा मनमन को अपना बहुत सारा आशरवात दीजेगा थांक यू